हालो एर्वान आम रमेश निसार और वालकम ये ओलन बिहाफ अभीपसा न अभीपसा टीम जैसा कि आप जानते हैं कि हम एक मिसन चला रहे हैं जिसका नाम है मिसन 2023 जिसमें धेर सार इंपोर्टेंट कोशन आंसे आपको वीडियो के मादम से प्रवाइड के जा रहे हैं तो last video lecture में हमने क्या देखा था last video lecture में हमने articles and question tag के बारे में चर्चा की थी आज हम start करने वाले हैं बहुत important topic जो की है question answers और ये previous year की questions है यानि ये आपके previous years में आए हुए हैं और ये unit first inspiration से लिए गया हैं तो start करते हैं हमारा first question है what is patriotism यानि देश भक्ति क्या है तो देजभक्ती क्या है तो देजभक्ती का अर्थ क्या सिर्फ महात्मा गांधी या फिर जवाहलान नहरू की तरह जेल जाना या फिर भगस्ती या चंद्र सिखर अजाद की तरह देज के लिए बलिदान हो जाना सहीद हो जाना क्या यही सिर्फ देजभक्ती है नहीं प्रतिसंपमान दिखा करने आप्चाति में लोगों की सेवा करके भी हम प्रोफेशन में हम पी हम अलग अलग प्रोफेशन से भी हम अपनी देज भक्ती दिखा सकते थे तो यही होता है देजभक्ती घ्रांथ बिख सकते हैं Patriotism is not only to go to jail and to die for one's country but to love one's fellow countrymen and other things of the country also. Patriotism can be reflected from one's actions towards it. So, the state of the country is only to go to jail or to the country. The state of the country is not only to be able to do the state of the country, but the state of the country is not only to be able to do the state of the country. Now, let's see the next question. Why is the national anthem not played in the cinema halls these days? In the days, cinema halls, national anthem, or the national anthem, why did not play the national anthem? Because it was the first time that the movie of the anthem was played, but it didn't happen. Why? Because it was the time that the cinema hall of the anthem was played. So, the international anthem does run the state, because of the national anthem in the cinema hall, the national anthem was played again. end of the movie in the cinema hall, but people would leave. The hall would be laughing, shouting and making noise that showed disrespect towards the anthem. This made the government to take the decision of not playing the anthem these days. और इसी वजय से गवर्मेंट को या नेना लेना पड़ा. और आप भी जब भी जब कभी भी national anthem यानि जन अगर्नमन हमारा जो रास्ट्रकान है ये जब बजा जाता है या चला जाता है या लोग की द्वारा गाया जाता है तो उस समय हमें साधान की मुद्र में खड़े हो करके अपने राश्ट्रकान का सम्मान करना चाहिए उस समय हमें कोई भी activities नहीं करनी चाहिए ना चलना चाहिए ना भी हमें कोई भी काम नहीं करना है उस समय हमें साधान की मुद्रम में खड़े हो करके अपने राष्ट गान का सम्मान करना चाहिए तो यह भी क्या है यह भी एक देजभक्ति है नाव लेट सी देनेस्ट क्वेश्चिन वाइडि ना ना टू हीमा पेट यहां पर पूछा जा रहा है कि जो नाना ची है वह अजीत और नाना को हीमा पेट लेकर के क्यों गए तो इसका रिजन यह है कि जो नाना ची है वह इन बच्चों को देजभक्ति का सही अर्थ है चाहते थे क्योंकि बच्चों को थोड़ी पता था बच् का मानना था लेकिन जो नाना जी है वो उनको ये दिखाना चाहते थे कि वो देशभक्ती सिर्फ वही नहीं है देशभक्ती करता हैं छोटे छोटे तौर तरीकों से अलग अलग प्रोफेशन से भी देशभक्ती कर सकते हैं और ये जो confession जी है ये देज भकती का सही अर्थ एक real story, एक doctor की story कि माध्यम से दिखाना चाहते थे आकास, जो की इनका पुत्र है, इनके माध्यम से वो बताना चाहते थे आकास ने कैसे और किस तरह से अपने देश के लिए, उपने देश के लोगों के लिए, अपनी जो life है, अपनी life को न लेकर के गए हुए थे, तो आंसर होगा, Nana ji took Ajit and Nana to Himapet because he wanted to make them understand the meaning of patriotism by telling a story about Aakas, a true patriot, Aakas who sacrificed his life for his country, तो Aakas की story के मादम से वो उन दोनों बच्चों को जो देजभक्ती है, उनका सही अर्थ समझाना चाहते थे, बताना चाहते थे, Now let's see the next question, Why did Aakas decide to settle down in India? What does it show about his character? Aakas ने ऐसा निडिड़ा क्यों लिया कि वो भारत में बस जाएंगे और ये उनके character के बारे में क्या दिखाते हैं? तो Aakas क्यों भारत में बसना चाहते थे? Aakas का ये मानना था कि जिस देश ने मेरे लिए इतना कुछ किया है, जिस देश ने मेरी पढ़ाई के लिए, मेरे education के लिए 1000 रुपे खर्च किये हैं, तो मैं उस देश के लिए कुछ करूँ, उस देश के लोगों के लिए कुछ कर कैसा कुछ किये हैं, वो एक डॉक्टर थे पूफेशन से और उन्हने अपनी लाइफ को साक्रिफाइस कर दिये, क्योंकि वो लोग की सिवा करना चाहते थे, देश की सिवा करना चाहते थे, तो इसका अंसर इस तरह से हो जाएगा, Aakas decided to settle down in India, because he wanted to serve the Indian people by his profession. It shows that Aakas had love for his country and countrymen. Okay, now let's see the next question. Our next question is, how did the villagers express their gratitude to the service provided by Aakas? तो Aakas के द्वारा जो सिवा प्रदान की गई, उसके प्रती villagers जो है, वो अपना gratitude, अपना आभार व्यक्त करने के लिए, अपनी सधधांजली अर्पित करने के लिए, क्या कि डोनेशन एकत्रित किये, चंदा एकत्रित के और चंदा एकत्रित करने के बाद, उन्होंने एक hospital का निर्मान किया और जिसका नाम रखा गया आकास मेमोरियल हॉस्पिटल और इसके बाद इसके उद्गाटन इनके पैरेंट को निवाइट किया गया और इनके फादर के द्वारा इनके पिताजी के द्वारा अकास के पिताजी के द्वारा उनका उद्गाटन किया गया तो इ In the memory of Dr. Akaas and after completion of it, they invited Akaas's parents in the opening ceremony and Akaas's father inaugurated the hospital. और इस तरह से उनके ही नाम से hospital का निर्माण किया गया. क्योंकि Akaas ने क्या किया था? Akaas ने देश के लिए देश के लोगों के लिए उन्होंने अपना अपनी जो लाइफ है उन्होंने साक्रिफाइस किया. क्योंकि महमारी आई हुई थी और महमारी से लोगों को बचाने के लिए उन्होंने अपनी लाइफ का परवाह बिल्कुल भी नहीं किया. और वो लोगों की treatment के लिए वो लगे हुए थे, लगाता लगे हुए थे. Now, let's see the next question. What difference do you notice between Akaas and his friends? यहां पर पूछा जा रहा है कि Akaas और Akaas के friends में क्या अंतर है? क्या अंतर पाया गया? तो आकास और आकास के फिंट्स में धेर सारे अंतर पाए गए कि जो आकास है आकास का मानना था कि जिस देश में मेरे लिए 1000 रुपे खर्च किये मेरे सिक्षा के लिए इतने खर्च किये है जिस देश में मुझे जिन्दगी दी है लाइफ दी है उस देश के लिए उस देश क करोड़ों रुपिय कमा सकते थे लगजरी लाइफ व्यतित कर सकते थे लेकिन उने ऐसा नहीं किया यह अपने देश में आए देश की लोगों की सिव में लगे रहे हैं महामारी की वक्त यह अपनी लाइफ की बिल्कूल भी परवाह ने किया और लोगों की ट्रेटमेंट में लगे रहें और अंत में उन्होंने अपनी लाइफ साक्रिफाइस कर दी और इस तरह से इनका देहांत भी हो गया जबकि इनके जो फ्रेंट्स है इनके जो फ्रेंट्स है यह धेर सारे पैसे कमाने में लगे हुए थे यह लगजरी लाइफ व्यतित कर रहे थे गाड़ी अंसर हो जागा, Akaas thought about the service for his country and countrymen because he thought the country had spent thousands of rupees in his education and it was his duty to serve his country first. On the other hand, all his friends were only living their luxury, luxurious life in America. तो इनके जो फ्रेंट्स है पूँ अमेरिका में लग्जरियस लाइफ व्यतित कर रहे थे जबकि आकास ने लोगों के बारे में अपने देश की लोगों के बारे में अपने देश की बारे में उन्हें सोचा. Now, let's see the next question. Our next question is, what was the little kite afraid of? जो छोटी पतंग है, छोटी पतंग को किस बात का डर था? तो छोटी पतंग को ये डर था कि वो कहीं उपर से, उपर उरते समय कहीं नीचे न गिर जाए. तो इसी बात का उसे डर था. जब छोटी पतंग उन्हें की कोसिस करती है, प्रादम में तो काफी डर हुई थी, और जो बड़ी पतंग है वो बार-बार इंकरेज करती है कि तुम उड़ो, उड़ो, लेकिन उड़ती नहीं है, काफी डर हुई थी. तो ऐसा होता है ना कि जब कभी भी आप भी जब कहीं उचाई पे जाते हो या चड़ते हो, जैसे आप पेंड प स्लाइट से नीचे गिरने का इसे डर था, तो यह आपका अंसर होगा. Now, let's see the next question. How did the boys look like from the sky? अब देखिए, छोटी पतंग अब काफी उची उड़ान पे चले गई है, अब जब काफी उची उड़ान पी जब वो थी, तो जो बच्चे है, वो कैसे दिखाई देंगे? वो दिखाई दे रहे थे, और चुकि छोटे जो बच्चे है, वो खेल रहे थे, तो खेल रहे थे, तो ऐसे लग रहे थे, जशी छोटे जो डॉट्स है, दब है, वो मूँ कर रहे हो, गति कर रहे हो, तो ऐसा वो दिखाई दे रहे थे, तो इसका अंसर अशा होगा, the boys looked like small spots moving round from the sky, तो वो ऐसे दिखाई दे रहे थे, now let's see the next question, our next question is, why was Kailas Satyarthi awarded the Nobel Prize for peace, यहाँ पे कहा जा रहे है कि जो Kailas Satyarthi है, Kailas Satyarthi को सांती का Nobel प्रुशकार क्यों दिया गया, तो इसका अंसर क्या है, कि जो Kailas Satyarthi है, इन्होंने अपनी life, उन बच्चों के लिए sacrifice किया, उन के लिए उन्होंने समर्पित किया, जिन जो बच्चे अपने बच्चपन से, अपने स्वास्थ से, अपनी सिक्षा से, अपने स्वतंतरता की मौलिक अधिकारों से वंची थे, उन बच्चों के लिए उन्होंने अपनी life समर्पित किया हुआ था, उन्होंने इसी वज़र से इन्हें सांती का नोबेल प्राइज दिया गया, तो इन्हें कब दिया गया था, 10th October 2014, 2014 को इनको सांती का नोबेल प्राइज दिया गया, तो इसका आंसर इस तरह से होगा, कालासते तर्थी लृज गिवन अपनी अवद आवार्ड फॉर पूसभी केकर ठामाच लॉट नोगों के परती जये, काफी समरपित थे जो बच्चे काफी पिछडे हुए थे जो अपने सिख्षा से स्वास्त से इस तरह से वह अपने अधिकारों से वन्ची थे अपने मौलिक अधिकारों से स्वतनत्रता के अपने मौलिक अधिकारों से वन्ची थे तो इस तरह से आज हमने कुछ important question answers complete कर ले हैं यह question answers आपके previous share में आए हुए और हो सकता है कि आने वाले exam में भी आए तो इसलिए आप ब्री प्रिप्रेयर हो जाए और question answers को रटिये मत समझे अच्छे सा समझे story को समझे कि आपके questions क्या पूछे जा रहे हैं और answer आपको क्या देना है ताकि यदि यदि आप question answers यदि भूल भी गय तो भी आप अच्छे से लिख सकते हो तो इस तो से आप यह video को बारवार देखिए story को समझे और user को समझे और answer को कैसे देना है इन चीजों को आप अच्छे से दिमाग में रखें तो इस तरह से आप जो है हमारे साथ बने रहे आप वीडियो को लाइक करें शेयर करें अपने दोस्तों के साथ मैं मिलूंगा एक इंट्रेस्टिंग लेशन के साथ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद